तो आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर astral के बारे में। इस कंपनी के आज यहाँ पर क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं एंड निवेशक के लिए कंपनी ने बड़ा डिविडेंड भी यहाँ पर अनाउंस कर दिया है। एंड एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, इसके अंदर काफ़ी बड़े यहाँ पर प्रमोटर तरफ से एक्शन देखने को मिल रहे हैं, जिसके आउटपुट आप सभी को आने वाले समय में काफ़ी कुछ मिलने वाले हैं। तो क्या हो रहा है इस कंपनी में, किस तरीके से हम पैसा कमा सकते हैं एंड ये कंपनी हमें मल्टी बैगर रिटर्न कमा कर देने का दमखम क्यों रखती है, उसके बारे में मैं आपको डिटेल बताऊंगा। आप यहाँ पर एक अच्छे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर के अंदर निवेश कर कर मल्टी बैगर रिटर्न कमाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस पर नज़र रख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं इसके यहाँ पर रिजल्ट। astral ने कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया अपने रिजल्ट के अंदर। पहले मैं दोस्तों आपको जो है यहाँ पर स्टैंडर्ड के रिजल्ट बताता हूँ। कंपनी के सभी फिगर्स इन मिलियन में है एंड इसका net profit for the period यहाँ पर हम देख लेते हैं। कंपनी की सिचुएशन यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी कुछ अलग देखने को मिलती है प्रॉफिट के मामले में। आप यहाँ पर पिछले साल जैसे कि सितंबर 2021 में 1341 मिलियन जो यहाँ पर astral कंपनी कमा रही थी, वो घट कर देखिए यहाँ पर 654 मिलियन हो गया है परफॉर्मेंस। यानी कि कंपनी के नेट प्रॉफिट में आप देखेंगे तेज़ी से गिरावट है ईयरली बेसिस पर। एंड आप आगे बढ़कर वैसे ही देखेंगे यहाँ पर कि जून महीने में 2022 में 849 मिलियन जो ये कंपनी कमा रही थी astral, वो घटकर 654 हो गया है। मीन्स यहाँ पर कंपनी क्वार्टरली बेसिस पर भी first quarter and second quarter में भी डाउन जाते हुए नजर आ रही है। तो अभी यहाँ पर ये स्टैंडअलोन के रिजल्ट में हमें यहाँ पर पता चलता है कि कंपनी के रिजल्ट अच्छे नहीं आए। अभी कंसोलिडेट देखते हैं और फिर पता करते हैं डिविडेंड वगैरह कितना दिया है। तो astral के अंदर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता चलेगा, थोड़ा कवर करना बाकी है। देखिए सेल्स वगैरह यानी कि इसका इनकम भी देखना चाहिए, इनकम कैसे इम्प्रूव हो रहा है कंपनी का। तो देखिए इनकम भी कोई उतना अच्छा नहीं है, इनकम जैसे जैसे बढ़ता है वैसा वैसा ही प्रॉफिट भी हमें इम्पैक्ट करते हुए नजर आता है। एंड दोस्तों प्रॉफिट जैसे बढ़ता है ना वैसा ही शेयर का चार्ट पैटर्न उसको फॉलो अप करता है। आपका शेयर का प्राइस का कितना भी यहाँ पर डाउन ट्रेड रहने दो, कितने भी गिरावट में रहने दो, उसके प्रॉफिट में जो अच्छी खासी इंप्रूवमेंट देखने को मिली ना, तो वो कंपनी हमें आउटपुट ज़रूर देती है। तो अभी astral के कंसोलिडेटेड रिजल्ट कैसे रहे वो चेक कर लेते हैं हम यहाँ पर फॉर द पीरियड ही देखते हैं किस तरीके से प्रॉफिट जनरेट किया। तो सेम सिचुएशन है कंसोलिडेटेड रिजल्ट के अंदर भी। ये कंपनी पिछले साल कमा रही थी 433 यहाँ पर मिलियन रुपीस का नेट प्रॉफिट वो घटकर पूरा आधा दोस्तों हाफ हो गया है। तो आप 50% गिरावट में देख सकते हैं astral का नेट प्रॉफिट ईयरली बेसिस पर 750 मिलियन। एंड जून महीने में 2022 में 961 यहाँ पर एक कंपनी हमें जो दिखा रही थी नेट यहाँ पर प्रॉफिट वो घटकर ओनली कितना हो गया है तो 750। मीन्स कंपनी के रिजल्ट दोस्तों काफ़ी ख़राब आए हैं astral के। और डिविडेंड का अमाउंट कितना दिया है मैं आपको वो बताता हूँ। इसने यहाँ पर डिक्लेयर किया इंटरिम डिविडेंड यहाँ पर निवेशक के लिए, पर निवेशक को यहाँ पर देखिए हर किसी को जिसके पास शेयर होगा उसको यहाँ पर एक रुपया पच्चीस पैसे का डिविडेंड मिलेगा। और इसकी रिकॉर्ड डेट 21 यहाँ पर नवंबर है और उसके बाद में से 30 दिनों के अंदर 13 डेज देखिए सेबी का ही रूल होता है, आपके अकाउंट में ये पूरी जो भी अमाउंट रहेगी डिविडेंड की वो आ जाएगी। अभी बात करते हैं इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। यहाँ पर इम्पोर्टेंट ऐसी बात दिखाई देती है कि astral के अंदर देखिए जून महीने में 2022 में 55.73% स्टेक था प्रमोटर का। वो आप देखेंगे 2022 सितंबर मंथ में 55.85 स्टेक हो गया है। तो आप यहाँ पर समझ रहे हैं कि प्रमोटर तरफ से astral के अंदर स्टेक उठाया गया एंड खाली प्रमोटर खरीद रहे ऐसी बात नहीं है, एफ आई एस ने भी स्टेक बढ़ाया एंड डी I S ने भी। तो बड़े गिरावट में देखिए डिस्काउंट में शेयर मिल रहा है तो सभी इसका अच्छा खासा बेनिफिट ले रहे हैं। एंड अभी ये स्टॉक चल रहा है कितने पर, तो 2000 पर, और इसमें आपको तेज़ी से गिरावट भी अभी आने वाले समय में देखने को मिल सकती है। 1700, 1500, 1600 के लेवल को आ गया तो हमारी स्टार्टिंग यहाँ पर होनी चाहिए बाइंग के बारे में। अभी आपको रडार पर स्टॉक को रखना चाहिए। Thank you so much.